गुड मॉनिंग इस्टुडेंट्स मैं इतु चोधरी स्वागत करती हूँ आपका अपने परिवार स्वाध्याई स्री में तो कैसे आप सभी आई होप अच्छे होंगे स्वस्त होंगे घर पर रहकर पढ़ाई कर रहे होंगे जैसे कि आपको पता ही है आपके नॉम्बर के लास्ट वीक में इस्टेट टैट एकजाम होने है और आपका जो जो सीटेट है वो दिसंबर में होगा तो उसमें आपको आपने जो थियोरी पढ़ी होगी उसी से related questions है question series है जिसे पढ़के आपको क्या हो जाएगा revision हो जाएगा ठीक है और आपको ये भी पता चल जाएगा कि question किस home में पुशे जाते हैं तो इसी के लिए आज की class की सुरुआत करते हैं एक motivational code के साथ जिसमें आज का हमारा code क्या है कि रख होसला वो मंजर भी आएगा प्यासे के पास चल कर समंदर भी आएगा ठकर ना बैट है मंजिल के मुसाफिर मंजिल भी मिलेगी और जीने का मजा भी आएगा तो इसी के साथ आज की class की सुरुआत करते हैं हमारे first question से आज का हमारा first question क्या है फटा फट से रेखेंगे आप लोग आज का हमारा first question है कि आप एक अती सक्रिय बालक को कैसे सही दिसा में लाएंगे first option है कि उसे पहली पंक्ती में बिठाएंगे तथा उस पर कड़ी नजर रखेंगे दूसरा option है उसे कक्सा के कोने में बैटने की जगया निरदारित करेंगे तीसरा option है उसे स्याम पट आदी साब कराने का काम देंगे और last option है कि उपरोक्त में से कोई नहीं या इन में से उसे कुछ नहीं कराएंगे तो बताइए कि जो एक अतिसरा के लिए बालक होता है यानि बहुत ज़्यादा एक्टिव बालक होता है उसे आप सही दिसाम में लाने के लिए क्या करेंगे आप लोग इसका आंसर देंगे फटाफट से इसका आंसर क्या होगा हमारा इसका आंसर हो जाता है हमारा उसे स्याम पट आदी साब करने के लिए देंगे क्या देंगे उसे सामपट आधी साप करने का काम देंगे ठीक है नेक्स्ट कोश्चन आता है हमारा कि प्रतिभास आली होने का संकेत निम्न में से निम्न में से क्या नहीं है और क्या है इस चीज पर ध्यान देते हुए चलेंगे क्योंकि आप लोग कन्फूज हो जाते हैं वहाँ पर और पूरा कोश्चन ही नहीं पढ़ते पूरा उसमें से जैसे ही आपने यहां तक पड़ा कि प्रतिभास हली होने का संकेत क्या है तो आप फटफट से आंसर लगा देते हो देना हमें आंसर नहीं है क्या नहीं है ठीक है तो हमें सब पूरे कोश्चन को पढ़िए तब जाके आंसर लगाईए ठीक है तो इसमें से इसका आंसर क्या हो जाता है क्या विचारों में सरजनात मकता है क्या दूसरों के साथ लड़ना है क्या अभी व्यक्तियों में अनूठापन है या कोतु हल है यानि जो परतिवा साली होने का संकेत है वो इन में से कौन सा नहीं है फटाफट से बताएंगे तो इसका अंसर हो जाता है हमारा option B यानि दूसरों से लड़ना जो परतिवा साली बच्चे होते है वो दूसरों के आप नहीं लड़ते नेक्स्ट कोशन देखेंगे थर्ड नंबर कोशन है हमारा कि विद्यारती में एवांचित व्यवार को किंचित परिवर्तन करने में सबसे प्रभाव साली सबसे प्रभावी पदती कौन सी है विद्यारती में एवांचित व्यवार को किंचित परिवर्तन करने में सबसे प्रभावी पदती कौन सी है विद्यारती को दंड देना, अभी बावकों के ध्यान में इसे लाना, एवांचित वैवार के कारणों को ढूंड़ना एवं उपचार का प्रबंदन करना और इसकी उपेक्सा करना इन चारों में से सही उपसन क्या है, बताएंगे आप लोग इसका आंसर क्या हो जाता है, तो इसका आंसर कौन सा हो जाता है, एवांचित वैवार के कारणों को ढूंड़ना और उपचार का प्रबंदन करना, यानि जो ऐसे एवांचित कारणों को ढूंड़ना और उपचार क करना कि समश्या क्या है उसे दूर करना उसका उपचार करना नेक्स्ट कोशन आ जाता है कि समश्या के अर्थ को जानने की योगिता वातावरण के दोसों कमियों एवं रिखतियों के पड़ती सजगता विसेस हैं इन में से कौन सी पर्तिबासाली बालकों की सामान्य बालकों की या सरजनसील बालकों की या उपरोक्त में से कोई नहीं फटावरण के दोसों कमियों एवं रिखतियों के पड़ती सजगता विसेस हैं कौन से बालकों की पर्तिबासाली बालकों की सामान्य बालकों की या सरज स्रजंसील बालकों की यह उपरोक्त में से कोई नहीं फटापटसे इसका आंशर बतायेंगे फौर्फ नमबर गोशन्सेन तो इसका अंशर हमारा क्या हो जाता है थार्ड ओप्सन हो जाता है तर्च आष्टाए पर स्रजंसील बालकों की ठीक है नेक्ष्ट कोशन देखेंगे फिफ्ट नंबर पे है अध्यापक के द्रश्टी कौन से परतिभा सालिता किसका सही योजन है बढ़ताएंगे फटा फट से उच्छ योग गिता उच्छ सरजनात मकता या उच्छ वचन बदता प्रतिबा सालिता किसका सही योजन है फटा फरसे इसका आंसर देंगे फिफ्ट नंबर कोश्टन का आंसर हमारा क्या हो जाता है फटा फट से बताएंगे Option 1 हो जाता है यानि उच्छ योगता उच्छ सर्जन आत्मकता एवं उच्छ वचन बदिता ठीक है Next question देखेंगे इन में से कौन सी विसेशता प्रतिवा साली बच्चों की नहीं है उच्छ आत्म छमता कौन सी विसेशता प्रतिवा साली बच्चों की नहीं है ध्यान देंगे नहीं है दूसरा होता है निम्न ओस्तिय मांसिक परकिरियाई तीसरा option है अंतर द्रश्टी पूर्वक समश्याओं का समधान करना और फोर्ट option है उच्छ तर स्रेणी की मांसिक परकिरियाई तो फटा-फट से इसका आंसर देंगे इन में से कौन सी विसेशता प्रतिवा साली बच्चों की नहीं है ओप्शन question number 6 का आंसर देंगे आप लोग इसका आंसर क्या हो जाता है second option हो जाता है यानि निम्न ओस्तिय मांसिक परकिरियाई निम्न ओस्तिय मांसिक परकिरियाई next question देखेंगे निम्न में से कौन सी परिस्थिती सर्जनात्मक्ता को बढ़ाने में सहायक होती है फटा-फट से बताएंगे निम्न में से कौन सी परिस्थिती सरजनात्मक्ता को बढ़ाने में सहायक होगी Option 1 है सीखने है तू सीमित अवसर हो दूसरा Option है बच्चों को उत्तर याद करने के लिए दिया जाए तीसरा Option है किसी समश्या का समाधान बता दिया जाए चोथा Option है जब बच्चों को सम करके सीखने के लिए अधिक से अधिक अवसर दिये जाए तो फटा-फट से बताईए इसका अंसर कि कौन सी परिस्थिती है जो सरजनात्मक्ता को बढ़ाने में सहायक होती है तो नॉर्मल सी बात है कि बच्चा जब करके सीखेगा तो वो ज़्यादा अच्छे से सीखेगा जब यानि इसका Option हो जाता है कि जब बच्चों को स्यम करके सीखने के लिए अधिक से अधिक अवसर दिये जाएंगे तो सरजनात्मक्ता उसके अंदर सरजनात्मक्ता बढ़ेगी ठीक है नेक्स्ट कोशन देखेंगे एट नंबर कोशन कि बच्चों तक सरवाधिक बच्चे तब है ये ठीक है बच्चे तब सरवाधिक सरजन सील बच्चे तब सरवाधिक सरजन सील होते है जब वे किसी गती विधी में भाग लेते है सिक्सक की डाट से बचने के लिए दूसरों के सामने अच्छा करने के दभाव में आ कर तीसरा अपनी रूची में या पुरस्कार के लिए तो बच्चे कब अधिक सरवा स्रजन सील होंगे जब इस इक सकी डाट से बचेंगे या दूसरों के सामने अच्छा करने के दबाव में आकर या प्रसकार के लिए या अपनी रूची में नेक्ष्ट कोशन है हमारा कि निमलिकित में से कौन सी विसेस्ता पर्तिभावान सिक्षार्ती की है यदि कक्स की गतिविदिया अधिक चुनोती पूर नहीं होती तो वे कम प्रेरित अनुभाव करता है और उब जाता है दूसरा उप्सन है कि वे बहुत ही तुनक मिजाज होत है दीसरा उप्सन है वे रस्मी वहवार करता है जैसे हाथ थपतपाना डोलना आधी चोथा उप्सन है वे आक्रामक और कुंठित हो जाता है तो बताईए इसमें से कौन सा उप्सन राइट उप्सन है यानि राइट आंसर है फटा-फट से बताएंगे 9 नंबर कोशन का आं जाता है यानि जो कक्स है कक्सा कक्स है अगर मागी गतिवीदिया अधिक चुनोति पूर्ण नहीं होगी तो बालक क्या करता है कम प्रेजित अनुबाव करता है और उप जाता है ठीक है नेक्स्ट कुशन देखेंगे प्रतिवासाली बालकों के संदर्व में कौन सा कथन सत्य नहीं है कौन सा कथन सही नहीं है ठीक है तो आंसर देखेंगे इसका आंसर हो जाता है हमारा ओप्सन क्या क्या है ऐसे बालकों की रुची दूसरों की आलोशना में अधिक होती है दूसरा ओप्सन है तरक करने की योग गिता सामाने बालकों से अधिक होती है तीसरा ओप्सन है ये बालक सामाजिक दरस्टी से भी सुदर्ड होते है और चोथा ओप्सन है ऐसे बालकों में ग्यान की जिग्यासा मौलिकता तथा द्रड इच्छा सकती पाई जाती है तो फटा-फट से इसका अंसर बताएंगे कोशन नमबर 10 का जो अंसर है वो क्या है तो इसका अंसर हो जाता है हमारा फर्स्ट ओप्सन यानि ऐसे बालकों की रूची दूसरों की आलोजना में अधिक होती है ये इसका सही ओप्सन नहीं है बाकी सारे सही है ठीक है ये इसका अंसर हो जाता है नेट्स्ट कोशन देखेंगे, कि निमन में से कौन सी स्रजनात्मक्ता की विसेस्ता नहीं है, भोलिक्ता, भोलिक्ता नहीं है, ये मोलिक्ता है, उथपादक्ता, एपरिवर्थनसील्ता और नवीन ग्यान की खोज, इन में से स्रजनात्मकता की विशेष्टा कौन सी नहीं है, मोलिकता भी है, हुथपादकता भी है, नवीन ग्यान की खोज भी है, यानि एपरिवर्तन सीलता नहीं है, तो यही इसका क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है, next question देखेंगे, question number 12, 12 देखेंगे अमारा question क्या है कि निम्लिकित में से क्या बच्चों की सरजनात्मक्ता के लिए विकास में सहायक नहीं है निम्लिकित में से क्या बच्चों की सरजनात्मक्ता के विकास में सहायक नहीं है खेल, भासन, कहानी लेखन या निर्मान संबंदी क्रियाए फटा फट से बताएंगे इसका आंसर, खेल, भासन, कहानी लेखन या निर्मान सम्बंदी क्रियाई, खेल भी सायक होते है, कहानी लेखन भी सायक होते है, निर्मान सम्बंदी क्रियाई भी सायक होती है, यानि भासन सायक नहीं है, तो भासन क्या हो जाता है, इसका राइट आ स्रजनात्मक्ता को उत्प्रेरित करता है सीखने का वह मोडल जो बच्चों की स्रजनात्मक्ता को उत्प्रेरित करता है क्या कहलाता है बैंकिंग मोडल कहलाता है रचनावादी मोडल कहलाता है प्रोग्रामिंग मोडल कहलाता है या इन में से कोई नहीं तो सीखने का मोडल जो बच्चों की सरजनात्मक्ता को बढ़ाता है उत्प्रेजित करता है वह कहलाता है रचनावादी मोडल ठीक है नेक्स्ट कोशन देखेंगे कि एक मेधावी छात्र अध्यन में बहतर उपलब्दी हासिल नहीं कर पा रहा जिक्सक को निमन में से उसके लिए कौन सी गतीविधी अपनानी चाहिए फर्ष्ट ओप्सन है उसके बहतर परदर्शन की परतिग्या परतिग्या नहीं यह परतिक्सा है ठीक है ये typing mistake हो जाती है उसकी बहतर परदर्शन की परतिक्सा करनी चाहिए उसकी कम उपलब्दी का कारण पता करना चाहिए उसे परिक्सा में किर्पांक देना चाहिए या उसके अभिबावक से कहना की वह है उसे स्कूल से निकाल ले तो एक मैदावी छातर है जो अध्यान में बहतर उपलब्दी हासिल नहीं कर पा रहा है सिक्सक को उसके लिए कौन सी गतिविधी अपनानी चाहिए तो इसका आंसर हो जाता है Option B यानि उसकी कम उपलब्दी का कारण का पता करना चाहिए कि उसकी कम उपलब्दी क्यों हो रही है उसकारण को सिक्सक को जानना चाहिए ठीक है नेग्स्ट कोशन देखेंगे 15 नमबर यानि निमन में से कौन सा सिक्सारतियों में सरजनात्मक्ता का पोसर्ण करता है ठीक है इसका अंसर क्या हो जाता है इसके option क्या-क्या है कि अच्छी सिक्सा के वैवारिक मुल्यों के लिए विध्यार्थी का सिक्सन, दूसरा हो जाता है प्रतेक सिक्सार्थी की अंतरजात प्रतिभाव का पोशन करने एवं प्रसन करने के अवसर उपलब्द कराना, तीसरा उप्सन हो जाता है विध्यार्थी जीवन के प्रारंब से उपलब्दी के लक्षों पर बल देना और चोथा उप्सन हो जाता है परिक्सा में अच्छे अंकों के लिए विध्यार्ती की कोचिंग करना तो बताइए कि सिख्सार्थियों में स्रजनात्मक्ता का पोशन करता है इनमें से कौन सा उप्सन इसका राइट आंसर हो जाता है प्रति नमबर कोच्छन का आंसर बताएंगे आप लोग तो इसका आंसर हो जाता है परति एक सिख्सार्थि की अंतर जात परति भाव का पोशन करने एवं प्रसन करने के अवसर उपलब्द कराना नेक्स्ट कोच्छन देखेंगे कि परतिबा साली विध्यार्ती कैसे होते ह यानि स्वभाव के अंतर मुखी होते है दूसरा उप्सन है अपनी आवशक्ताओं को दढ़ता पूर्वक नहीं कह पाते तीसरा उप्सन है अपने निर्णयों में आत्म निर्भर होते है और चोथा उप्सन है सिख्सकों से स्वतंतर होते है ठीक है बताए प्रतिबा साली बालक कैसे होते हैं अपने स्वभाव के अंतर मुखी होते हैं अपने आविशक्ताओं को दढ़ता पूर्वक नहीं क्या पाते सिक्षकों से स्वतंतर होते हैं या अपने निर्णयों में आत्म निर्भर होते हैं तो यह बिल्कुल सही option है जो प्रतिवा साली बालक होते हैं व 16 17 तो अब यह 18 नमबर आएगा ठीक है यह हो जाता है 18 नमबर ठीक है घ्लिंग वर्थ ने परतीवासालेबालकों के विपाठे करम में सम्रदी के लिए क्या कारिय करम में एगा और दूसरा है जीवन गाथाओ का अध्यान तीसरा है विसेस योगिताओं में प्रशिक्ष्ण और चोथा है उपरोक्त सभी तो पताईए 18 number question का answer क्या हो जाता है तो इसका right answer हो जाता है जीवन गाताओ का अध्यान यानी option भी इसका right answer हो जाता है नेक्स्ट देखेंगे ये 19 number question हो जाता है यहाँ पर typing mistake है नेक्स्ट है कि परतिवा साली बालकों के सिक्सकों की विसेस्ताओं के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है कौन सा कथन सही नहीं है समर्ण ग्यान एवं सूचना से युगत होना विसेस्ट प्रशिक्षन एवं प्रमान पतर का होना अत्यंत आवश्यक तिसरा है बालकों के उत्साहित एवं प्रेरित करने की छमता होनी चाहिए और चोता है व्यक्तिगत एवं सामाजिक दैतू का बोध होना चाहिए तो इसका आंसर कौन सा हो जाता है कि परतिबा साली बालकों के सिखसकों की विसेस्ताओं के बारे में जो प्रतिवा साली बालक होते हैं उनके जो सिक्सक होते हैं उनकी विसेस्ताओं के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है उनने इस नंबर कोशन का आंसर देंगे फर्ष्ट आंसर यानि समरद ग्यान एवं सूचना से युक्त होना चाहिए नेक्स्ट कोशन देखेंगे गिल फोर्ड के सरजन आत्मक्ता गिल्फोर्ड के सर्जनात्मक्ता के पर्मुक तत्वों में कौन सम्मिलित नहीं है गिल्फोर्ड के सर्जनात्मक्ता के पर्मुक तत्वों में कौन सम्मिलित नहीं है कोशन नंबर 21 हो जाता है ठीक है गिलफोर्ड के सरजनात्मक्ता के परमुक तत्वों में कौन सम्मिलित नहीं है तातकालिक स्थिती से परे जाने की योगता, अन्ने के विचारों में परिवर्तन, अविसकारात्मक, सरजनात्मक्ता या समश्या की पुनरव्याख्या तो बताईए इसका राइट आंसर क्या हो जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाता है, समश्या की पुनरव्याख्या यानि फोर्ट आंसर, इस फोर्ट ओप्सन इसका राइट आंसर हो जाता है नेक्स्ट कोश्चन देखेंगे 22 नमबर ठीक है कि टेलर मोहद्य के सरजनात्मक्ता के परकार में किसको सम्मिलित किया जाता है नवाचारित सरजनात्मक्ता को सम्मिलित किया जाता है आयातित सरजनात्मक्ता को किया जाता है अभी व्यक्तात्मक्त सरजनात्मक्ता को किया जा जाता है बाईस नंबर कोस्टन का आंसर बताएंगी तो किसे किया जाता है उपरोक्त सभी को किया जाता है यानि ओप्सन 4 इसका राइट आंसर है नेक्स्ट दिखेंगे 23 number question का जो आंसर है 10 के कारण परतिवा सालिता होती है यानि यहां पे कुन सा सब्दाएगा जिसके कारण परतिवा सालिता होती है मनो सामाजिक कार को दूसरा option है अनुवांसिक रचना तीसरा option है वातावर्णिय अभी प्रेड़ना और चोथा option है दो और तीन का सहियोजन यानि इन दोनों और तीनों का सहियोजन यानुवांसिक रचना और वातावर्णिय अभी प्रेड़ना का सहियोजन तो इसका right answer हो जाता है 4 यानि 2 और तीन का सहियोजन ठीक है next देखेंगे 24 question 24 question देखेंगे यह हो जाता है 24 परवहपूर्णता, व्याक्या, मौलिक्ता और लचीलापन डैस के साथ संबंदित ततु है परवहपूर्णता, व्याक्या, मौलिक्ता और लचीलापन इन में से किसके साथ संबंदित ततु है 24 question का answer हो जाता है option 1 यानि प्रतिभा option 1 इसका right answer हो जाता है ठीक है next question देखेंगे प्रतिभा साली सिक्सार्टियों को डैस से जुड़े परसनों पर अधिक समय देने के लिए कहा जाता है जो प्रतिभा साली बालक होते है उन्हें इन में से जुड़े परसनों पर अधिक समय देने के लिए कहा जाता है इसमरन मांसिक दोस्युक्त छात्र समक्ष वानी दोस्युक्त छात्र फटा-फट से इसका right answer क्या हो जाता है इसका right answer आप लोग बताएंगे यह 25 नंबर है यहीं तक करेंगे आज की class और इस question का answer आप लोग comment box में लिखकर बताएंगे तो आज के लिए इतना ही रखेंगे आगे के जो question है वो कल की class में करेंगे और आपको क्या करना है जैसे मैं डेली बोलती हूँ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से एर कीजिए लाइक कीजिए चैनल को subscribe कीजिए आप लोगों का support नहीं मिलेगा तो हमारा class बनाने का कोई फायदा नहीं है जब तक आप लोग हमारे साथ है तब तक हम है आपके बिना हमारा कोई अस्तितु नहीं है तो प्लीज वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से एर कीजिए और सपोर्ट कीजिए क्योंकि आप सभी के support की बहुत ज़्यादा जरुरत है और आप लोगों का सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है इसलिए निरासा महसूस होती है लगता है कि हमारी मैनत बेकार जा रही है कुछ भी नहीं हम हासिल कर पा रहे ठीक है तो प्लीज वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए आज के लिए इतना ही रखेंगे कल के क्ला झाल